ये आंगनबाड़ी में मिलने वाला मिल्क पाउडर जो बिल्कुल फ्री मिलता है, इसका यूज़ कर कर हम आज बहुत ही टेस्टी पेड़े की recipe बनाएँगे। इलायची फ्लेवर का ये मिल्क पाउडर लिया है मैंने दो कप। इसके अंदर हल्का सा ग्रीन कलर होता है, ऐड होता है इसी मिल्क पाउडर के अंदर। दो कप मिल्क पाउडर के अंदर हम डालेंगे, यहाँ पर एक कप डाल दिया है मैंने दूध। रूम टेम्परेचर का लेना है दूध आपको, और हाफ़ कप दूध और डाल दिया है मैंने यहाँ पर। डेढ़ कप डाल दिया है दूध दो कप मिल्क पाउडर के अंदर। अच्छी तरह से मिला देंगे और मिलाने के बाद गैस पर कढ़ाई रख दी है। इसके अंदर थोड़ा सा घी डाल दिया है। घी का मेल्ट होने के बाद जो हमने मिल्क पाउडर तैयार कर कर रखा हुआ था उसे डाल देंगे। जो पेस्ट हमने बनाकर रखा हुआ था उसे डाल दिया है। अच्छी तरह से मिला देंगे और आधा कप डाल दिया है चीनी का। चीनी डालने से इसके अंदर जो फ्लेवर होता है वो थोड़ा सा छिप जाता है, इन्हेंस हो जाता है, टेस्ट में बहुत टेस्ट भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अच्छी तरह से मिला देंगे, मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए इसे पका लेंगे और बहुत ही जल्दी बनने वाली मिठाई है, बहुत झटपट बन जाती है, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हो जाती है। ये देखिए पाँच से सात मिनट में ही बिल्कुल अच्छे से पैन को छोड़ना स्टार्ट कर दिया है मिठाई ने, मिठाई के मिश्रण ने, और बहुत ही अच्छे से पैन को छोड़ रहा है। ये देख सकते हैं आप, एक मिनट के लिए और चला लेंगे और गैस को ऑफ कर देंगे। इसके बाद इसे निकाल लेंगे किसी भी प्लेट में ताकि इसे ठंडा कर सके। यहाँ पर मैं प्लेट के अंदर निकाल रही हूँ क्योंकि इसे करना है हमें ठंडा। और निकालने के बाद एक घंटे के लिए इसे छोड़ देंगे ताकि ठंडा हो जाए। ठंडा होने के बाद हाथों से इसे अच्छी तरह से मथ लेंगे और थोड़ा सा घी लगाकर हाथों पर इसके बना लेंगे हम पेड़े। बहुत ही जल्दी बन जाते हैं पेड़े और खाने में लाजवाब पेड़े हैं, बहुत ही टेस्टी। थोड़ा सा घी लगाकर बिल्कुल बराबर साइज के करने के लिए एक स्पून ले लेंगे और इसी से हम पेड़े बनाकर तैयार करेंगे। ये ऐसी शेप डाल दी है मैंने पेड़ों के अंदर। एक स्पून की मदद से लेकर गोल गोल लोई की तरह बना लेंगे और गोल बनाने के बाद थोड़ा सा अंगूठे से प्रेस कर देंगे ताकि अच्छा खूबसूरत सा डिजाइन बनकर तैयार हो। सारे ही पेड़े इसी तरह से इसी शेप के बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए कितनी प्यारी शेप आई है, सारे इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। और मैंने थोड़ी सी गुलाब की पंखुड़ियों को सुखा कर रखा हुआ है, उसे डाल देंगे इसके अंदर। आप चाहे तो केसर के धागे भी डाल सकते हैं। ये खूबसूरत सी मिठाई बनकर तैयार हो चुकी है बिल्कुल फ्री में मिलने वाले मिल्क पाउडर से। आप भी बनाइए, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।